राम राम किसान भाइयों, मैं एस के विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे और आपके अपने YouTube channel S K all knowledge में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि गेहूं की फसल जब हमारी 25 दिन की हो जाए तो इसके उपरांत हमें ऐसी कौन सी खाद देनी चाहिए अपनी गेहूं की फसल में जिससे हमारी गेहूं की पैदावार 40 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से निकले। तो मैं आप लोगों को ऐसे तीन खादों के नाम बताने वाला हूं जो हमारे गेहूं की फसल के लिए बहुत ही बेस्ट है। तो मैं इसके विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube channel S K all knowledge में। किसान भाइयों, वीडियो पूरा देखें तभी आपको पूरी जानकारी मैं बता पाऊँगा। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारियाँ हम अपने किसान भाइयों को देते रहते हैं। किसान भाइयों, गेहूँ की फसल जब हमारी 25 से 30 दिन की हो जाए तो इन खादों का प्रयोग हमें अपनी गेहूँ की फसल में कर देना चाहिए। इन खादों से हमारे गेहूँ में इतना कल्लों का फुटाव होगा और ग्रोथ होगा और जो तने हैं बहुत ही मजबूत बनेंगे। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर हमें 25 से 30 दिन की फसल में गेहूं की फसल में कौन सी खाद देनी चाहिए। किसान भाइयों, आपको एम ओ पी यानी पोटास, क्योंकि पोटास के डलवाने से आपकी गेहूं की फसल में जो पौधे होते हैं इनके तने मजबूत रहेंगे, जड़ों का बहुत अच्छा विकास होगा किसान भाइयों। और इसके साथ साथ आपको 33 प्रतिशत जो मोनोजिंक आता है उसको लेना है और लगभग 40 से 45 प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यूरिया लेनी है। इन तीनों चीज़ों का मिश्रण करके आप अपनी गेहूं की फसल में डलवा दें। बहुत ही अच्छा शानदार रिजल्ट किसान भाइयों है इन तीनों का, क्योंकि पोटास की मात्रा जो है हमारे गेहूं के लिए बहुत ही इस समय लाभदायक है। तनों का जो है मजबूती करेगा और जड़ों का इतना विकास करेगा और कल्लों का इतना फुटाव करेगा। किसान भाइयों, आपने जो साथ में जिंक डालेंगे आप यही कहेंगे कि हमारा खेत जो है दस दिन में कैसे भर गया। तो बहुत शानदार रिजल्ट है किसान भाइयों। पोटास, मोनोजिंक और यूरिया आप अपनी गेहूं की फसल में डलवा दें। स्टार्टिंग में अगर आप अच्छी खादों का मिश्रण और भुरकाव नहीं करेंगे अपनी गेहूं की फसल पर तो आपको अच्छा पैदावार भी देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें। लाइक के साथ साथ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपकी गेहूं की फसल कितने दिन की हो गई है। मिलते हैं किसान भाइयों एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।